जैक हाइड ओके सर लेंडिंग के लिए तयार तयार सर धन्यवाद शीतल पैसेंजर्स को बता दो कि हम आप उतरने के लिए तयार है अपने अपने सीट बेल्ड बांध ले कोफी समो데 का थो ३ नहीं यार्व हरो पैस आपने स्वाणरे अपने सबस्ट्रों睡ेट इजह अब लेप्रन भी सबस्किन करता है कि अब रश्वाच没有 बतरू के अब है नहीं यार भूकम्प नहीं है लेकिने कैसा सपन आया था कि दिल खुश हो गया हम दोनों सपने में एरोप्लेन उड़ा रहे थे काश हमें सच्मुच एरोप्लेन उड़ाना आता कुड़ी बाबा अरे मेरा 20 सल का ताजूर्बा बोलता है कि हम तुमको पाइलट का ट्रेणिंग दे सकता है लेकिन पाइले गौरम गौरम चाय पिलाना होगा जले भी और समोशा खिलाना होगा ओके तुम जो कहोगे हम उहे करेंगे अब चल्दी से हमें ये बताओ कि हम पाइ मेरा 20 साल का तोजूर्बा में हमा ऐसा कॉंजू साथ में कभी नहीं देखा अरे ये क्या है ये क्या है ये क्या सप्लेन है प्लेन तु लग नहीं रहा गौर से देखना चाहिए अरे ये कैसा प्लेन है भाई ये जटका एर्वेज का पाइला प्लेन है क्या तुम हमें इस प्लेन पे पाइलेट की ट्रेंडिंग दे सकते हो यार मोटू पतलू तुम्हें पाइलेट बनने से पहले प्लेन के बारे में जानना बहुत जुरूरी है इस प्लेन का वजन 500 किलो, लंबाई तीन मीटर इसमें दो इंजन है जो इसके अंदर लगी इस चावी से स्टार्ट होते यार इंजन स्टार्ट होने में रिक से वास आएगी यार, जैसे कि आहां बहुत कहां से आही है यह क्या कर दिया हो, रोको और रोखो उसे, आज़े रोको ब्रेक लगाओ अब्रेक यह ब्रेक है गहा, दिखे दो लगाओ डॉक्र चेक आप को यार रूर्स-ग्यर क्यों लगा दिया यार् क्या मुझे मार्ना चाहते हो आगे का कियर ठगा। यह एक लगा दिया ज प्लैस्टर दिख सकते हो यह क्या कर दिखे हो देख्यों přेड़ती प्लैन उपड़ नहीं कहिचना थ Nope तुम्हारे सामने स्टेरिंग है उससे प्लेन लेफ और राइट गुमाया जा सकता है और उपर और नीचे भी किया जा सकता है कसम मेरे मरीजों की ट्राइ करके दिखो यह लेफ्ट यह राइट यह लेफ्ट फिर राइट और यह आप और यह दॉक्टर जटका बचाओ अभी तुम उपर वाले के ज्यादा नस्दी को उसी से मदद मांग लो इस प्लेन को नीचे उधारने का कोई तरीका तो बता अप्लेन लेंड करने का तरीका तो पता नहीं अभी तक वो इस्ट्यूमेट लगाया ही नहीं है काम करो जल्दी से सीट बेट बांद लो प्लीज में नीचे उतारो मुझे पाइले नहीं बनना है मेरे भाई हाँ बहुत हो गई पाइलेट ट्रेनिंग मैं ट्रक ड्राइवर ऑटो ड्राइवर कुछ भी बन जाओंगा लेकिन पाइलेट नहीं बनोंगा जीज नीचे उतारो हमें अचा ध्यान से सुनों तुम्हारे सामने एक लाल जबान है सबनी अब दिόन नहीं दमा दिया तबातिया हमने तो बटन दबा दिया अब क्या करना है अच्छा तुम मैंने साथ आपत्त के बोलो ह है उपरवाले हमारे पापों को माफ कर देना हम आपकी शर्ण में आ रहा है यह यह क्या बख्वास है जो बटन तुम ने दबा दिया उससे प्लेन वापस कार बन जाएगा और कार और और में नहीं उड़ती है नहीं नहीं दोक्तर जट्टा बचाओ अच्छा सुनो तुमारे सामने एक नीला बटन दिख रहा होगा नीला बटन तो है लेकिन हम उसे नहीं दबाएंगे पर सच मुशी नहीं दबाओंगे नहीं हरकिस नहीं अब हम गलती दुबारा नहीं करेंगे अच्छा तो मेरे साथ काफ करना करना हमारी और यूचिंग क्यों कहलवा रहे हो क्योंकि नीला बटन दाने से कार फिर से प्लेन बन जाएगी लेकिन तुमम लोग नीला बटन बटन नहीं कहते है तो यह तो तुमने इनको इतना जल दी प्लेन उदाना सिखा दिया ओए गसीटे वो प्लेन उदानी रे प्लेन गिराओ रहे ओए जान प्यारी तो भागो उदी नीचे तो आओ हम हमारा चाय समोशान लेके रहेगा शुकर है कुछ खाने को तो मिला बहुत जोरों से भूग लगी थी यहां जान पे बनाई है और तुम्हें खाने की पड़ी है अरे तुम क्या समझ रही थी डिने की मेरा आम लेकर भाग सकती हो अए अफ फिसंत कि अ ऊ è यहूड है इसलिटल भुटिलोग है यह लाल बत्ती क्यों जल रही है अरे उपर वाले प्लेन का फ्यूल खत्म हो गया पेट्रोल खत्म अब हम उड़ नहीं सकते मोटू कुछ कर जल्दी से नीचे उतरने का कोई आइडिया निकाल खाली पेट मेरे दिमाग की बत्तिन नहीं चलती अरे एक ही आम था वो भी चला गया यह उपर वाले किस भुखण से पाला पड़ा है तू ही कुछ मदद कर अरे पत्लू हमारा प्लेन नीचे उतर गया हां यह उपर वाले तेरा लाख लाख शुक्रिया यह तो हम किसी और प्लेन प्लेन कर गए बचाओ यह कोई पार्किंग की जगे नहीं है अभी दिखाता हूं हां अई है सबर्ट कर चाहिए तो पार्किंग के पाई से ले लो अ कर दो हां मां रहर न मचे हो आड़ा है है मोटे ही हार्च ही हारा है अधिए भूपले बनली बनले बच गए है बच गए जी बच गए है यह है भाई कोई है पचा हूं पचा है इसे कहते हैं आसमान से गिरे और खजूर में अठके लेकिन बच गए